अस्सेलाम अलेकूम मैरे मुत्य। यह हुआ है मेरा conversion बिल्कुल अपनी मर्जी से हुआ है, बिल्कुल किसी की दबाव में आके नहीं हुआ है, बिल्कुल अपनी मर्जी से हुआ है, मैं खुद willing थी लड़का कोई भी लड़का चाहे कुछ भी हो जाये शाधी के मामले में किसी को फ earlier लड़क्ग क्ली बढूरा काई कि अपना करवाया मयें उड़ क्वार्षित है तो कि जय्यक सबस्क्राइब पूर्श क्या धिरी भी मांगते हैं सबसे पहले तो मुझे नहीं लगता है कि कोई ऐसा मेलब कोट होगा या कोई ऐसा जाज होगा कि वो माइनर लड़की का की शादी करवा देंगे या कोई कैसा मौलाना होगा जो छोटी लड़की का कनवर्जिंग करवा देंगे ऐसा कोई मसला नहीं है रहा सवाल मौलाना साथ का मौलाना साथ या मुफ्ती साथ जो हैं जो शादियां करवाते हैं तो मैं ये भी बताती चलूं कि जब वो शादी करने के लिए हम मौलाना साथ के पास खास में अपना बता हूँ मुझे दूसरों का नहीं पता मैं अपना बताती हूँ जब में मौलाना साब के पास शादी के लिए गई उन्होंने मुझे एक बार परसनली मुझे पहले मौलाना साब मिले दूसरी बार में फिर मुफ्ती साब से मिली उन्होंने मुझे परसनली अ आप अपनी मर्जी से हो रहे हो एंधे टो यह में सब को बताती चलो कि जब भी शादियां में होती हैं निकाह भी होते हैं मौलाना साहभ या मुफ्ती साहभ वो भी अपने में लेवल पे पहले investigate करते हैं वो लड़की से पहले पूछते हैं कहीं ये forceful act तो नहीं है आपको कहीं forcefully convert तो नहीं किया जा रहा है तो उसमें काफी 2-4 दिन उसे जो ये सिक बरादरी हमारी है वो काफी rude हो रहे हैं तो मैंने इसलिए video बनाया कि मैं ये बताती चलूं कि कोई भी कनवजी या कोई भी शादी खासकर शादी बागी चीज़ों का मैं नहीं बोल सकती हूँ खासकर अगर कोई शादी होती है तो वो बिल्कुल forcefully कोई शादी नहीं हो सकती है तो gun point पे लाव जहाद का तो कोई मसला ही नहीं है इन्होंने को मैं सबसे अपील करती हूँ कि प्लीज for God's sake इस मसले को political issue नाग बनाएं political issue बनाने की कोई जरूरत नहीं है brotherhood को तोड़ने की कोशिश की जा रही है कश्मीर में तो ये जो आपसी बरादरी है सिक बरादरी या मुसलिम्स की आपस में जो बराद बराद में रही हूँ मैं बहुत खुश हूँ अच्छे से रह रही हूँ और ऐसा कोई मसला नहीं है मेरे साथ मैंने खुद अपना conversion खुद अपनी मर्जी से किया था और मैं एक बालिंग लड़की हूँ मेरे अपने fundamental rights है मैंने अपने fundamental rights को use किया मेरा मैंने अपनी मर्जी स 220 नहीं को चुना चना मैंने अपने कि चुछ नहीं है तो इसमें कोई किस्म की niya कोई कुछ नहीं है तो मह आकर मैं यही बोलना चाहती हूँ के महरबानी करके आप इस चीज़ को huh बाहिचारे को तोड़ने की कोशिश ना करें एसा कोई मसला है किसी लड़की को कभी Benjamin tot कोई कैन नहीं कर सकता है और आजकल की जेनेरिशन को कोई भी नहीं कर सकता है यह आम सब अच्छे से बली बात जानते हैं तो मैं सबसे यह अप्लीर करती उ выпуск महरबानी करके इस्था बना अधर तो मेरा भी conversion जो है वो बिलकुल मेरी मर्जी से हुआ है मैं खुद अपनी मर्जी से और ये भी मैं बोलूँ कि मेरे जो conversion हुआ है 70% जो मैं conversion को अपने को reason दे रही हूँ वो है कि मैं इसलाम से मुतासर थी मैंने conversion किया 30% ही मैं love की और जा रही हूँ तो इस वज़ा से मेरे मामले में कोई यह नहीं बोल सकता है कि forcefully conversion हुआ है या और कोई चीज मैं इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया कि मैं आप साब को बोल सकूं में साब को दिखा सकूं कि मेरा कोई conversion नहीं है मतलब forcefully और नहीं मुझे किसी ने gunpoint पे रखा जैसे आप साब ब